नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आपका आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम भारत के भूगोल से रिलेटेड एमसीक्यूज़ करेंगे। ये एमसीक्यूज़ राष्ट्रीय उद्यान, भारत के पक्षी विहार और भारत के वन्यजीव अभयारण्य को कवर करेंगे। ये सारे प्रश्न लूसेंट वस्तुनिष्ठ समान ज्ञान से लिए गए हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, अपने प्राकृतिक परिवेश में वन्य जीवन के लिए कानूनी तौर पर आरक्षित क्षेत्र है, क्या है? तो बायोस्फीयर रिजर्व। इसका मुख्य बिंदु है दोस्तों, बायोस्फीयर रिजर्व एक आवासीय क्षेत्र है जिसमें स्थलीय और तटीय दोनों पारिस्थितिकी तंत्र शामिल है जो टिकाऊ उपयोग के लिए मार्ग प्रदान करते हैं। बायोस्फीयर रिजर्व का पूरी तरह से <clears throat> रख रखाव राज्य सरकारों द्वारा किया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अच्छी तरह से मान्यता प्राप्त है। इनका उपयोग मुख्य रूप से भूमि और जल पर प्रयोग के लिए किया जाता है। बायोस्फीयर रिजर्व का रख रखाव उन्नीस सौ अड़सठ में शुरू हुआ, जो प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग पर चर्चा करने वाला पहला सम्मेलन था। भारत में सरकार ने 18 बायोस्फीयर रिजर्व स्थापित किए हैं, जिनका एकमात्र उद्देश्य प्राकृतिक आवासों की रक्षा करना है। अगला प्रश्न है, सुल्तानपुर पक्षी अभयारण्य कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर है गुड़गांव में। दिल्ली से 48 किलोमीटर दूर स्थित हरियाणा में सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान निवासी और प्रवासी दोनों पक्षियों के लिए स्वर्ग है। एक दशमलव चार तीन वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र को कवर करते हुए राष्ट्रीय उद्यान वर्तमान में निवासी और प्रवासी पक्षियों की 225 से अधिक प्रजातियों का घर है। सर्दियों के महीनों के दौरान यह साइबेरिया, अफगानिस्तान, रूस, तुर्की और पूर्वी यूरोपीय देशों से 100 से अधिक प्रकार की प्रवासी पक्षी आती है। यहाँ आपको kingfisher, grey pelicans, cormorants, spoonbills, pond heroes, white ibis आदि पक्षी भी देखने को मिल जाएंगे। इसके अलावा नीलगाय भी यहाँ के प्रमुख आकर्षणों में एक एक है। अगला प्रश्न है, महान हिमालय राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो सही आंसर है Manali, Himachal Pradesh. Great Himalayan national park Bharat का एक राष्ट्रीय उद्यान है जो हिमाचल प्रदेश राज्य के कुल्लू के बंजार उप विभाग में स्थित है। पार्क की स्थापना सन उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी और यह ग्यारह सौ इकहत्तर वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। पार्क के भीतर की ऊंचाई 1500 से 6000 मीटर के बीच है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के सख्त दिशा निर्देशों के तहत संरक्षित है, इसलिए किसी भी प्रकार के सरकार शिकार की अनुमति नहीं है। जून 2014 में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क को जैव विविधता संरक्षण के लिए उत्कृष्ट महत्व की कसौटी के तहत यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की सूची में जोड़ा गया था। पार्क की किसी भी घाटी में 35 से 45 किलोमीटर तक की यात्रा व्यक्ति को नीली भेड़, हिम तेंदुआ, हिमालयी भूरे भालू, हिमालयी तहर और कस्तूरी हिरन जैसे जानवरों के उच्च ऊंचाई वाले निवास स्थान 3500 मीटर के ऊपर में लाती है। अगला प्रश्न है, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? इसका सही आंसर है देहरादून। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड के देहरादून से 23 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह देहरादून के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से एक है। उन्नीस सौ तिरासी से पहले इस क्षेत्र में फैले जंगलों में तीन अभयारण्य थे, राजाजी, मोतीचूर और चिल्ला। उन्नीस सौ तिरासी में इन तीनों को मिला दिया गया। महान स्वतंत्रता सेनानी चक्रवर्ती राजगोपालचारी के नाम पर इसका नाम राजाजी राष्ट्रीय उद्यान रखा गया। 830 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला राजाजी राष्ट्रीय उद्यान अपने यहाँ पाए जाने वाले हाथियों की संख्या के लिए जाना जाता है। इसके अलावा राजाजी राष्ट्रीय उद्यान में हिरन, चीते, सांभर और मोर भी पाए जाते हैं। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान में पंछियों की 315 प्रजातियाँ पाई जाती है। अगला प्रश्न है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? जो सही आंसर है राजस्थान के भरतपुर में। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान या केवलादेव घना राष्ट्रीय उद्यान भारत के राजस्थान में स्थित एक विख्यात पक्षी अभयारण्य है। इसको पहले भरतपुर पक्षी विहार के नाम से जाना जाता था। इसमें हजारों की संख्या में दुर्लभ और विलुप्त जाति के पक्षी पाए जाते हैं, जैसे साइबेरिया से आए सारस जो यहाँ सर्दियों के मौसम में आते हैं। यहाँ 230 प्रजाति के पक्षियों ने भारत के राष्ट्रीय उद्यान में अपना घर बनाया है। अब अब यह एक बहुत बड़ा पर्यटन स्थल और केंद्र बन गया है, जहाँ पर बहुतायत में पक्षी विज्ञान स्मृति शीत ऋतु में आते हैं। इसको 1971 में संरक्षित पक्षी अभयारण्य घोषित किया गया था और उन्नीस सौ पचासी में इसे विश्व धरोहर में भी घोषित किया गया था। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान में गंभीर बानगंगा नदी बहती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? जिसका सही आंसर है दाचीगाम हाथी। जबकि गिर एशियाई शेर के लिए फेमस है, काजीरंगा एक सींग वाला गेंडा और केवलादेव केवलादेव साइबेरियन सारस के लिए। दाचीगाम वन जीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? जिसका सही आंसर है जम्मू एंड कश्मीर। इसके बारे में हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे दोस्तों अगले स्लाइड्स में। संकटापन्न रिडले कछुआ का विश्व में सबसे बड़ा समुचयन समुचयन है, कहाँ पर है? तो गहीरमाथा में। हम लोग गिर राष्ट्रीय उद्यान के बारे में कुछ पढ़ते हैं दोस्तों, जो प्रीवियस क्वेश्चन में डिस्कस किया गया था। गिर राष्ट्रीय उद्यान और वन जीवन अभ्यारण्य गुजरात गुजरात के जूनागढ़ जिले में स्थित है। गिर वन एशियाई शेरों का एकमात्र प्राकृतिक आवास है। 1975 में इसको राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया था। गिर वन भारत के अर्धशुष्क पश्चिमी भाग में शुष्क पर्णपाती वनों का सबसे बड़ा सघन क्षेत्र है। गिर वन कई स्तनधारियों, सरीसृपों, पक्षियों और कीट प्रजातियों के साथ साथ वनस्पतियों की एक समृद्ध विविधता के लिए एक अनूठा आवास बनाते हैं। एशियाई शेरों के संरक्षण के लिए सरकार ने 18 सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ को शासन गिर के बड़े भौगोलिक विस्तार को वन्यजीव अभयारण्य के रूप में अधिसूचित किया। इसका कुल क्षेत्रफल चौदह सौ बारह किलो वर्ग किलोमीटर है, जिसमें से दो सौ अंठावन किलोमीटर राष्ट्रीय उद्यान का मुख्य क्षेत्र है। अब काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान के बारे में कुछ जानते हैं दोस्तों। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान भारत के असम राज्य के गोलाघाट और ना, नागांव जिले में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। यह उद्यान जिसमें दुनिया के दो तिहाई भारतीय गैंडे पाए जाते हैं, यूनेस्को की वर्ल्ड विश्व धरोहर स्थल है। 2022 की जनगणना में अभयारण्य में जानवरों की आबादी 2613 होने का अनुमान लगाया गया है, जो कि 2018 की गणना के दौरान प्राप्त आंकड़ों से ठीक 200 अधिक है। और काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान को 2006 में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। पार्क हाथियों, जंगली भैंसों और दलदली हिरणों की बड़ी प्रजनन आबादी का घर है। काजीरंगा को पक्षी प्रजातियों के संरक्षण के लिए बर्ड लाइफ इंटरनेशनल द्वारा एक महत्वपूर्ण पक्षी क्षेत्र के रूप में मान्यता प्राप्त है। पूर्वी हिमालय जैव विविधता विविधता हॉटस्पॉट के किनारे स्थित यह उच्च प्रजाति विविधता और दृश्यता का संयोजन है।
अब हम लोग दा, दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान के बारे में कुछ जानते हैं दोस्तों। भारत के जम्मू एंड कश्मीर यूनियन टेरिटरी के श्रीनगर जिले में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। यह डल झील से पूर्व में श्रीनगर से 22 किलोमीटर दूर 141 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर विस्तारित है। उद्यान में पाए जाने वाले मुख्य पेड़ है हिमालयी नम शीतोष्ण सदाबहार, नम पर्णपाती और झाड़ियाँ, देवदार, चीड़ और शाहबलूत जिसे ओक कहा जाता है। दाचीगाम विशेष रूप से कश्मीरी हंगुल हिरन के लिए प्रसिद्ध है, इसे आप याद रखिएगा दोस्तों। इसके अलावा यहाँ कस्तूरी मृग, हिम तेंदुआ, हिमालय हिमालय सराव, कश्मीर धूसर लंगूर, चीता बिल्ली, हिमालयी काला भालू, हिमालय भूला भूरा भालू, गीदड़, पहाड़ी लोमड़ी, हिमालय रासू, जंगली बिल्ली और उदबिलाव मिलते हैं। पक्षियों में तीतर के कोकलास और मोनल, बुलबुल और मिनीवेट, बार्ड वल्चर, सुनहरे चील आम है। सरिस्का पक्षी विहार कहाँ अवस्थित है? उसका सही आंसर है राजस्थान। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कीबुल लामजाओ कहाँ पर है? मणिपुर में। काजीरंगा किसके लिए जाना जाता है? गैंडा के लिए। हम लोग सरिस्का वन जीव अभ्यारण्य के बारे में जानते हैं दोस्तों। यह यह अलवर से 35 किलोमीटर दूर सरिस्का नामक स्थान पर स्थित है, जो है राजस्थान में है। आज़ादी से पहले इस अभियान इस अभि, यह अभ्यारण्य सरिस्का के एक महल में शुरू किया गया था। 1955 में राज्य सरकार ने इसे अभ्यारण्य घोषित किया और 1990 में इसे राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दे दिया गया। केंद्र सरकार ने यहाँ बाघ परियोजना शुरू की है। यहाँ शेर, बाघ, सांभर, चीतल, नीलगाय, भालू, काला खरगोश, बंदर और कई अन्य पक्षी देखे जा सकते हैं। यह एक ज्ञात तथ्य है कि यहाँ के लगभग सभी बाघ एक बार गायब हो गए थे और उनके पुनर्निवास के लिए कुछ बाघों को रणथंभौर से स्थानांतरित करना पड़ा था। अब हम लोग केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान के बारे में कुछ जानते हैं। पूर्वोत्तर भारत के मणिपुर राज्य के बिष्णुपुर जिले में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। यह 40 किलोमीटर स्क्वायर यानी पंद्रह दशमलव चार वर्ग मील क्षेत्र में फैला हुआ है। यह दुनिया का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है और लोकतक झील का एक अभिन्न अंग है। यह वर्तमान में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थलों की अस्थायी सूची में केबुल लामजाओ संरक्षण क्षेत्र शीर्षक के तहत शामिल है। इसके अतिरिक्त लोकतक झील 140 वर्ग किलोमीटर और पुमलेन पाट 43 वर्ग किलोमीटर के बफर को भी कवर करता है। राष्ट्रीय उद्यान की विशेषता तैरते हुए विघटित पौधे हैं, जिन्हें स्थानीय रूप से फुमदी कहा जाता है। इसे उन्नीस सौ छियासठ में लुप्तप्राय एल्डस हिरन यानी सर्वस एल डी एल डी के प्राकृतिक आवास को संरक्षित करने के लिए एक वन्यजीव अभ्यारण्य के रूप में बनाया गया था। उन्नीस सौ सतहत्तर में इसे राष्ट्रीय उद्यान के रूप में राजपत्रित किया गया था। नल सरोवर पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में है? गुजरात में है। निम्नलिखित दो कॉलमों का सही मिलान करना दोस्तों। कॉलम एक में पार्क के नाम दिए गए, कॉलम दो में जहाँ पर वो अवस्थित है उसके नाम दिए गए। तो बांदीपुर नेशनल पार्क जो है कर्नाटक में है। बक्सा टाइगर रिजर्व है वो पश्चिम बंगाल में है। माउंट आबू वाइल्ड लाइफ श्रेणी जो है वो राजस्थान में है और पेंच नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है।
बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान के बारे में कुछ जानते हैं दोस्तों। भारतीय राज्य कर्नाटक के चामराजनगर जिले में आठ सौ अड़सठ स्क्वायर किलोमीटर वर्ग किलोमीटर में फैला एक राष्ट्रीय उद्यान है। इसे उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर के तहत एक बाघ अभयारण्य के रूप में स्थापित किया गया था। यह उन्नीस सौ छियासी से नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का एक हिस्सा है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान में एशियाई हाथी, गौर, बंगाल टाइगर, सुस्त भालू, चार सींग वाले मृग, सुनहरा सियार और ढोल पाए जाते हैं। और बांदीपुर में इमारती लकड़ी के पेड़ों की एक विस्तृत श्रृंखला पाई जाती है। इनमें शामिल है सागौन, शीशम, चंदन, भारतीय लॉरेल, भारतीय कीनो, विशाल झुरमुटदार बांस, झुरमुटदार बांस और ग्रेविया। पेरियार गेम अभयारण्य प्रसिद्ध है किसके लिए? जंगली हाथियों के लिए। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभयारण्य कहाँ स्थित है? उत्तर प्रदेश में। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? असम में। केवलादेव घन घना पक्षी विहार कहाँ स्थित है? भरतपुर, राजस्थान में। नंदा देवी जीव मंडल किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड में। मानस पशु विहार किस राज्य में स्थित है? असम में। अभयारण्य राइनो के लिए जाना जाता है काजीरंगा। हम लोग नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान या नंदा देवी बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में कुछ जानते हैं दोस्तों। राइट साइड के पहले फिगर में दोस्तों एक जो लाल कलर के डॉट से इंगित है ये उसका लोकेशन है और उसका जो उसमें जो जिस तरह के वहाँ के का जो माहौल है उसके बारे में नीचे के फिगर में बताया गया है। तो दोस्तों उसमें उन्नीस सौ बिरासी में स्थापित उत्तर भारत में उत्तराखंड के चमोली गढ़वाल जिले में नंदा देवी की चोटी के आसपास स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। राष्ट्रीय उद्यान को उन्नीस सौ अट्ठासी में यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था। बाद में इसका विस्तार किया गया और 2005 में इसका नाम बदलकर नंदा देवी और फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया। सामान्य बड़े स्तनधारी हैं हिमालयी कस्तूरी मृग, मुख्य भूमि सीरो और हिमालयी तहार। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान में वनस्पतियों की एक विस्तृत विविधता पाई जाती है। इन वनस्पतियों के बारे में इस फिगर में बताया गया दोस्तों। यहाँ 312 से अधिक वनस्पतियाँ पाई जाती हैं जिनमें 17 दुर्लभ प्रजातियाँ शामिल हैं। यहाँ मुख्य वनस्पतियाँ हैं देवदार, संटी, रेडोडेंड्रॉन और जुनिपर। किस राज्य में राष्ट्रीय उद्यान वैली ऑफ फ्लावर्स स्थित है? उत्तराखंड में। मधुमलाई पशु विहार प्रसिद्ध है किसके लिए? बाघों के लिए। गिर का वन शेरों के लिए प्रसिद्ध है। यह किस राज्य में अवस्थित है? गुजरात में। नामदफा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में। अब दोस्तों हम नामदफा राष्ट्रीय उद्यान के बारे में कुछ जानते हैं। यह पूर्वोत्तर भारतीय राज्य अरुणाचल प्रदेश के चांगलांग जिले में म्यांमार के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास स्थित है। यह एक हज़ार नौ सौ पचासी वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में फैला हुआ है। यह पूर्व से पश्चिम की ओर नोआ दिहिंग नदी द्वारा पार किया जाता है, जो भारत म्यांमार सीमा पर चौकन दर्रे से निकलती है। भूमि आवरण बढ़ती ऊंचाई के साथ उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से लेकर समशीतोष्ण चौड़ी पत्ती वाले और मिश्रित वन में बदल जाता है। नमदफा उड़ने वाली गिलहरी को पहली बार पार्क में एकत्र किया गया था और वर्णित किया गया था। पार्क के लिए स्थानिक और गंभीर रूप से रूप से लुप्तप्राय है। पार्क में चार पैंथरीन प्रजातियां पाई जाती है, जैसे तेंदुआ, हिम तेंदुआ, बाघ और धूमिल तेंदुआ। इस पार्क में लाल पांडा अक्सर देखा जाता है। दोस्तों ऊपर के फिगर में जो पहला फिगर है वो लाल पांडा है और जो दूसरा वाला फिगर है वो उड़ती हुई गिलहरी के बारे में बताया गया।
दोस्तों जो नीचे है उसका एक लोकेशन मार्क किया गया है, आप इसमें रेड डॉट देख सकते हैं। ये इस लोकेशन पे नामदफा राष्ट्रीय उद्यान है। जो नदी है वो ब्रह्मपुत्र नदी है जो असम की वैली से होकर बहती है, इसमें भी ये दिखाया गया है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट में। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान स्थित है कहाँ? सिक्किम में। डामफा वन्यजीव अभयारण्य स्थित है मिजोरम में। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत नहीं आता है? कीबुल लामजाओ। राजाजी राष्ट्रीय पार्क एक प्राकृतिक आवास है किसका? एशियाई हाथी का। सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करना दोस्तों। सूची एक में राष्ट्रीय वन या अभ्यारण्य के नाम दिए गए हैं, सूची दो में राज्य के नाम दिए गए हैं। तो का, कांगेर घाटी राष्ट्रीय वन है वो कहाँ है? छत्तीसगढ़ में है। नागरहोल राष्ट्रीय वन है वो कहाँ है? कर्नाटक में है। कुगती वन्यजीव अभ्यारण्य वो कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में है। और सुल्तानपुर पक्षी अभ्यारण्य वो कहाँ है? वो हरियाणा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। सूची एक में वन्यजीव अभ्यारण्य दिया नाम दिया गया, सूची दो में राज्य के नाम दिए गए। तो नामदफा जो है वो अरुणाचल प्रदेश में, जैसा हमने अभी देखा। बांदीपुर है वो है कर्नाटक में, बी का एक हो जाएगा। पेरियार है केरला में और लामजाओ है वो है मणिपुर में। तो ये ऑप्शन सही है। सूची को सूची दो के साथ सम्मिलित करना दोस्तों। तो बांधवगढ़ है वो मध्य प्रदेश में है, बांदीपुर है वो कर्नाटक में है, जैसा हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था। रोहला है हिमाचल प्रदेश में और गिर है गुजरात में, जो एशियाटिक लाइन के लिए फेमस है। तो ये ऑप्शन सही है। गिर वन है कहाँ पर दोस्तों? गुजरात में, अभी हमने देखा। भरतपुर सेंचुरी है वो राजस्थान में है। बांधवगढ़ सेंचुरी है वो मध्य प्रदेश में है। और काजीरंगा सेंचुरी है वो गुजरात में है, आ, वो असम में है। तो सॉरी दोस्तों वो असम में है। तो इसके अकॉर्डिंग बी ऑप्शन सही है। सुमेलित करना दोस्तों, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश में है, तो उसमें एग्जैक्ट लोकेशन बताना है। तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मंडला में है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान जो है वो शहडोल में है। माधव राष्ट्रीय उद्यान जो है वो शिवपुरी में है। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान है वो बीजापुर में है। तो इसमें ए ऑप्शन सही है। वन्यजीव अभ्यारण्य के बारे में बता दें दोस्तों, राज्य के नाम में बताया गया बता दिया गया है। तो डागीचम डाचीगम वन्यजीव अभ्यारण्य वो कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में। केवलादेव घाना पक्षी अभ्यारण्य कहाँ है? राजस्थान में है। कान्हा राष्ट्रीय पार्क कहाँ है? मध्य प्रदेश में है। पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? केरल में है। तो इसके अकॉर्डिंग ए ऑप्शन सही है। हम लोग कान्हा टाइगर रिजर्व के बारे में कुछ जानते हैं दोस्तों, जिसे कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है। भारत में बाघ अभ्यारण्यों में से एक है और मध्य प्रदेश राज्य का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। वर्तमान कान्हा क्षेत्र दो संरक्षित क्षेत्रों हालन और बंजर में विभाजित है, जो क्रमशः 250 और 300 स्क्वायर किलोमीटर में है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान 1 जून 1955 को बनाया गया था और उन्नीस सौ तिहत्तर में इसे बाघ अभ्यारण्य घोषित किया गया था। इस पार्क में बंगाल टाइगर, भारतीय तेंदुआ, सुस्त भालू, बारहसिंगा और ढोल पाया जाता है। यह भारत का पहला बाघ अभ्यारण्य भी है, जिसने आधिकारिक तौर पर एक शुभंकर भूरसिंह बारहसिंघा को पेश किया था।
तो आप ऊपर में देख सकते हैं दोस्तों, ये बंगाल टाइगर है और नीचे में मध्य प्रदेश में उसका कहाँ लोकेशन है, जो सबसे पूर्वी भाग में है मध्य प्रदेश के, वहाँ पर इसका लोकेशन है। आप रेड डॉट को देख सकते हैं नीचे वाले फिगर में। अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो कॉर्बेट नेशनल पार्क। भारत का प्रथम तितली उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो बनरघट्टा जैविक उद्यान बंगलुरु। निम्नलिखित में से किसका सही मेल बाघ आरक्षित क्षेत्र परियोजना के साथ नहीं बैठता है? तो वाल्मीकि हजारीबाग। भारतीय गेंडे कहाँ पाए जाते हैं? काजीरंगा अभयारण्य। निम्नलिखित में से कौन सा एक नेशनल पार्क इसलिए अनूठा है कि वह एक प्लवमान वनस्पति से युक्त अनूप होने के कारण समुद्र जैव विविधता को बढ़ावा देता है? तो Keibul Lamjao national park. Bandipur project tiger reserve किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक में है। कान्हा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो मध्य प्रदेश में स्थित है। रणथंभौर वन प्राणी अभ्यारण्य है, यह भारत के किस प्रदेश में तथा किसके लिए प्रसिद्ध है? तो गुजरात, ये राजस्थान में है, जो बब्बर शेर के लिए प्रसिद्ध है। जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो इनमें से कहीं भी नहीं। सूची को सूची दो के साथ सुमेलित करना है दोस्तों, नीचे दिए गए कूट के साथ सही चुनाव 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 करना दोस्तों। तो बांदीपुर जो का टाइगर रिजर्व है वो कहाँ पर है? कर्नाटक में है। दुधवा जो है वो उत्तर प्रदेश में है। सिमलीपाल है उड़ीसा में है और सरिस्का है वो राजस्थान में है। तो ये ऑप्शन सही है। अब हम लोग रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान के बारे में कुछ जानते हैं दोस्तों। ये भारत के राजस्थान में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है जिसका क्षेत्रफल एक हज़ार तीन सौ चौंतीस वर्ग किलोमीटर है। यह उत्तर में बनास नदी और दक्षिण में चंबल नदी से घिरा है। इसका नाम ऐतिहासिक रणथंभौर किले के नाम पर रखा गया है जो पार्क के भीतर स्थित है। इसे उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रोजेक्ट टाइगर रिजर्व में से एक घोषित किया गया था। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान में दो सौ सत्तर सत्तर से अधिक पक्षियों की प्रजातियाँ पाई जाती है, जिसमें crested serpent eagle, painted francolin और इंडियन पैराडाइज फ्लाई कैचर भी शामिल है। यह पार्क मुख्य रूप से अपने बाघों के लिए प्रसिद्ध है और इन राजसी शिकारियों को उनके प्राकृतिक आवास में देखने के लिए भारत में सर्वोत्तम स्थानों में से एक है। आप ऊपर के मैप में देख सकते हैं बाघ बाघ का चित्रण है और नीचे के मैप में आप रणथंभौर का जो लोकेशन है राजस्थान में, जो उसके पूर्वी भाग में पाया जाता है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, तो उसको आप रेड डॉट से देख सकते हैं। सुमेलित करना दोस्तों अभ्यारण्य और राज्य के नाम को। तो गौतम बुद्ध अभ्यारण्य जो है वो बिहार में है, डालमा अभ्यारण्य झारखंड में है, सिमलीपाल उड़ीसा में है और पेरियार केरल में है। तो डी ऑप्शन सही है। हाथी किस राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है? तो नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान में। भारत में सबसे भारत में सबसे बड़ा अभ्यारण्य टाइगर रिजर्व कौन सा है? नागार्जुन। महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ स्थित है? पोर्ट ब्लेयर में। नेशनल वुड फॉसिल पार्क स्थित है कहाँ पर है? जैसलमेर में। दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? तेंदुआ। भारत के निम्नलिखित नेशनल पार्कों को उत्तर से दक्षिण की दिशा की ओर क्रमबद्ध कीजिए। तो कॉर्बेट नेशनल पार्क सबसे पहले है जो उत्तर से दक्षिण दिशा की ओर है, कॉर्बेट नेशनल पार्क। उसके बाद दोस्तों माधव नेशनल पार्क है, फिर इंद्रावती नेशनल पार्क है, फिर नागरहोल नेशनल पार्क है। तो सी ऑप्शन इसका सही है। निम्नलिखित में से कौन सा एक छत्तीसगढ़ में अवस्थित है? तो इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान।
निम्नलिखित में से कौन सा एक टॉप स्लिप के नाम से भी जाना जाता है? तो इंदिरा गांधी एवं वन जीव अभ्यारण्य एवं राष्ट्रीय उद्यान। निम्नलिखित में से कौन एक सही सुमेलित नहीं है? तो पेरियार राष्ट्रीय उद्यान हंगुल, वो हंगुल के लिए फेमस नहीं है दोस्तों। निम्नलिखित में से किस एक में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या अधिकतम है? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। मध्य प्रदेश में जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, कहाँ है? मंडला में। जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो उत्तराखंड में स्थित है। बुक्सा बाघ परियोजना भारत के किस राज्य में स्थित है? पश्चिम बंगाल में। निम्न में से कौन सा सागरीय राष्ट्रीय उद्यान है? तो मन्नार की खाड़ी। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए प्रसिद्ध है? गैंडा के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो बुक्सा बिहार, जबकि दम्फा दम, दम्फा मिजोरम में है, नमेरी असम में है और नामदफा अरुणाचल प्रदेश में है। निम्नलिखित में से कि भारत के निम्नलिखित टाइगर रिजर्व में से कौन सा मिजोरम में अवस्थित है? तो डम्फा। पेरियार वन्यजीव अभयारण्य किस राज्य में स्थित है? केरल में। मध्य प्रदेश का शिवपुरी राष्ट्रीय पार्क किसके लिए महत्वपूर्ण है? तो बाघ और हाथी के लिए। बाघों का प्रमुख रिजर्व सरिस्का किस राज्य में अवस्थित है? राजस्थान में। किस वर्ष प्रोजेक्ट टाइगर का आरंभ किया गया था? तो उन्नीस सौ तिहत्तर से चौहत्तर। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप इसे याद रखिएगा। मूंगे की चट्टानों के संरक्षण के लिए भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किसे समुद्री पार्क घोषित किया है? तो कच्छ की खाड़ी। भारत में जंगली गधे घोड़खुर निम्नलिखित में से कहाँ पाया जाता है? कच्छ के रण में। निम्नलिखित में से कौन सा छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में स्थित है? तो इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान। पंचमढ़ी जीव संरक्षण क्षेत्र कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में। निम्नलिखित नेशनल पार्कों में से किस एक की जलवायु उष्णकटिबंधीय से उपोष्ण, शीतोष्ण, आर्कटिक तक परिवर्तित होती रहती है? तो नामदफा नेशनल पार्क। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को फॉलो कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए ताकि इसी तरह के इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो कि विभिन्न एग्जामों जैसे एसएससी, बैंकिंग, रेलवे, डिफेंस आदि के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो इस तरह का आपका जो मोटिवेशन होता है वो मुझे इस तरह के वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करता है। तो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।